दोस्तों, किसी को पेट्रोल इंजन वाली कारें पसंद होती है तो किसी को डीजल इंजन वाली। लेकिन अगर आपको भी डीजल इंजन वाली कारें पसंद है और एक SUV मॉडल की कार आप लेना चाहते हैं, लेकिन वहीं पेट्रोल डीजल के भाव बढ़ने के कारण आप सोच रहे हैं कि एक बेहतर माइलेज वाली कार भी मिल जाए, तो यह वीडियो केवल आपके लिए, यानी कि इस वीडियो में बात होगी डीजल इंजन के साथ आने वाले सबसे हाईएस्ट माइलेज देने वाली डी एक SUV कार की बात। तो वीडियो के साथ आप लास्ट तक बने रहिए ताकि आप भी जान सके पूरे भारत में कौन कौन सी SUV कार है जो कि हाईएस्ट माइलेज के साथ आती है विद डीजल इंजन। तो वीडियो के साथ आप लास्ट तक बने रहिए। इस कमाल की वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है, साथ ही इस वीडियो को शेयर भी कर दे और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे हेल्पफुल वीडियोस के लिए बेल आइकन दबाएं और ताकि आप लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन रोजाना प्राप्त कर सकिए। दोस्तों, हम लिस्ट की शुरुआत करते हैं फर्स्ट पोजीशन से। यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पर आने वाली कार है Kia Sonet, जिस कार की कीमत छः लाख उन्यासी हज़ार से शुरू होकर तेरह लाख उन्नीस हज़ार के लिए जाती है। जिस कार पर आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन मिल जाता है, जिस पर आपको मैनुअल पर निन्यानवे बी एच पी तक की पावर मिलती है और लगभग 24.1 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज मिलती है। लेकिन वहीं अगर आप इसके डीजल इंजन के ऑटोमेटिक लेते हैं तो वहाँ पर आपको लगभग 113 bhp की पावर मिलेगी और 19 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज मिलेगी। यहाँ पर हमने केवल इंजन की फीचर को ही मेंशन किया है, जिससे आपको कार को समझने में आसानी हो। सेकेंड पोजीशन पर आने वाली कार है Hyundai की वेन्यू, जिस कार पर भी आपको सेम इंजन ऑप्शन मिलते हैं। इस कार की कीमत छः लाख छियासी हज़ार से शुरू होकर ग्यारह लाख छियासठ हज़ार की ले जाती है, जो वन पॉइंट फाइव लीटर के ही डीजल ऑप्शन के साथ में अवेलेबल है। नाइन्टी एट बी एच पी की पावर मिलती है, ट्वेंटी थ्री पॉइंट सेवन किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज मिलती है। यहाँ पर आपको डीजल पर ऑटोमेटिक ऑप्शन नहीं मिलता है। थर्ड पोजीशन पर आने वाली कार है होंडा की डब्ल्यू आर वी। इस कार पर आपको 1.5 लीटर का डीजल ऑप्शन मिलता है, जो 98 bhp की पावर जनरेट करती है, 23.7 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है। आठ लाख बहत्तर हज़ार से शुरू होकर ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार के लिए जाती है इसके टॉपेस्ट वेरिएंट की कीमत, लेकिन केवल मैनुअल पर ही अवेलेबल है। फोर्थ पोजीशन पर आने वाली कार है फोर्ड की इको स्पोर्ट। इस कार की कीमत सात लाख निन्यानवे हज़ार से शुरू होकर ग्यारह लाख उनचास हज़ार के लिए जाती है, जो 1.5 लीटर डीजल ऑप्शन के साथ में आती है। इस कार पर आपको 99 bhp की पावर मिलती है और 21.7 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देखने को मिलती है। फिफ्थ पोजीशन पर आने वाली कार है टाटा की नेक्सॉन, जिस कार की कीमत सात लाख नौ हज़ार से शुरू होकर बारह लाख उन्नासी हज़ार के लिए जाती है, जो 1.5 लीटर के ही डीजल इंजन के साथ में अवेलेबल है। लगभग 108 bhp की पावर मिलती है और इक्कीस पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज मिलती है। इस कार पर भी आपको डीजल पर केवल मैनुअल का ऑप्शन है, ऑटोमेटिक ऑप्शन नहीं मिलता। सिक्स पोजीशन पर आने वाली कार है Hyundai की क्रेटा। Hyundai Creta की कीमत नौ लाख निन्यानवे हज़ार से शुरू होकर सत्रह लाख तिरपन हज़ार के लिए जाती है, जो वन पॉइंट फाइव लीटर के ही डीजल इंजन के साथ में आती है, जो 113 bhp की पावर जनरेट करती है और 21.4 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है, जो मैनुअल पर अवेलेबल है। ऑटोमेटिक लिए आपको यहाँ पर कम, यहाँ पर ऑटोमेटिक पर इतनी माइलेज आपको देखने को नहीं मिलती। सेवेंथ पोजीशन पर आने वाली कार है महिंद्रा की बोलेरो। Mahindra bolero की कीमत आठ लाख पच्चीस हज़ार से शुरू होकर नौ लाख चौबीस हज़ार के लिए जाती है, जो 1.5 लीटर डीजल इंजन के साथ में अवेलेबल है, जो लगभग 75 bhp की पावर जनरेट करती है और 21 किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज देती है। यहाँ पर एट पोजीशन पर आने वाली कार है किया की सेल्टोस, जिस कार की कीमत नौ लाख उन्यासी हज़ार से शुरू होकर सत्रह लाख पैंतालीस हज़ार के लिए जाती है, जो 1.5 लीटर डीजल इंजन के साथ में आती है, जो 113 bhp की पावर जनरेट करती है और लगभग 20.8 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है। नाइन्थ पोजीशन पर आने वाली कार है महिंद्रा की X U V three hundred. Mahindra X U V three hundred की कीमत सात लाख पंचानवे हज़ार से शुरू होकर बारह लाख पचपन हज़ार के लिए जाती है, जो one point five litre diesel engine के साथ में अवेलेबल है, लगभग एक सौ पंद्रह बी एच पी की पावर जनरेट करती है और 20 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है। टेंथ पोजीशन पर आने वाली कार है BMW की X one. B M W X one की कीमत सैंतीस पॉइंट बीस लाख से स्टार्ट होकर बयालीस पॉइंट नब्बे लाख के लिए जाती है। इस कार पर आपको 2.0 लीटर का डीजल इंजन मिलता है, जो लगभग 192 bhp की पावर जनरेट करती है और उन्नीस पॉइंट बासठ किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है। इलेवेंथ पोजीशन पर आने वाली कार है वोल्वो की X C ninety. Volvo X C ninety की कीमत अस्सी लाख नब्बे हज़ार से शुरू होकर एक करोड़ इकतीस लाख के लिए जाती है, जो 2.0 लीटर डीजल इंजन के साथ में अवेलेबल है, लगभग एक सौ दो सौ पैंतीस बी एच पी की पावर जनरेट करती है और 17.2 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है। बारहवें पोजीशन पर आने वाली कार है टाटा की हैरियर, जिस कार की कीमत तेरह लाख निन्यानवे हज़ार से शुरू होकर बीस पॉइंट पैंतालीस लाख के लिए जाती है, जो two point zero litre diesel engine के साथ में अवेलेबल है। लगभग आपको 168 bhp की पावर मिलती है और लगभग 17 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज मिल जाती है। थर्टीन पोजीशन पर आने वाली कार है BMW की X4, जिस कार की कीमत बासठ पॉइंट चालीस लाख से स्टार्ट होकर अड़सठ पॉइंट नब्बे लाख के लिए जाती है, जिस कार पर आपको 2.0 लीटर का डीजल इंजन मिलता है, जो लगभग 190 bhp की पावर जनरेट करती है और 16.78 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है। इस कार पर आपको 3.0 लीटर का डीजल ऑप्शन भी मिलता है, जो 14.71 किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज देती है।
फोर्टीन पोजीशन पर आने वाली कार है एमजी की Hector plus. MG Hector plus की कीमत तेरह पॉइंट चौंतीस लाख से स्टार्ट होकर उन्नीस पॉइंट बाईस लाख के लिए जाती है, जो 2.0 लीटर डीजल इंजन के साथ में अवेलेबल है। लगभग एक सौ अड़सठ बी की पावर आपको इस कार पर भी देखने को मिलती है और सोलह पॉइंट छप्पन किलोमीटर प्रति लीटर तक की माइलेज इस कार पर आपको मिलती है। तो ये चौदह कारें हैं जो हाईएस्ट माइलेज के साथ में आने वाली, डीजल इंजन के साथ में आने वाली SUV Cars है। इनमें से कौन सी कार आपको सबसे ज़्यादा पसंद है कमेंट करके जरूर बताइएगा। किसी अन्य कार पर डाउट हो, कोई सवाल पूछना हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, Instagram पर डीएम कर सकते हैं। ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस के लिए चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे एक नए हेल्पफुल वीडियो के साथ मिलता हूँ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।